अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahsan Mahmood and welcome to Zaions. Last video में हमने सी एस एस की कुछ बेसिक स्टार्टिंग प्रॉपर्टीज़ को स्टडी किया, जिसमें कि हम अभी तक टोटल जो है यहाँ तक दस प्रॉपर्टीज़ को स्टडी कर चुके हैं डिस्प्ले तक। अभी तक जो हमने सी एस एस सेलेक्टर में देखा है वो सिर्फ और सिर्फ एलिमेंट या टैग नेम सेलेक्टर को देखा है, जो कि इतना ज़्यादा प्रैक्टिकल नहीं है और मेंटेनेबल नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर दो स्पैम हैं और दोनों को डिफरेंट स्टाइल करना चाहते हैं तो इस अप्रोच के साथ आप उसको अचीव नहीं कर सकते। तो आज की वीडियो में हम सी एस एस सेलेक्टर्स पे फर्दर डिस्कशन करेंगे और मैं आपको जो simple common C S S selectors होते हैं, जिसमें कि I D और क्लास मोस्ट कॉमनली यूज्ड दो सी एस एस सेलेक्टर हैं, उन पे हम डिस्कस करेंगे। चलते हैं वीडियो की तरफ। कंटिन्यू करने से पहले मैं यहाँ पर अपने कोड को ज़रा फॉर्मेट कर लूँगा और क्लीन कर लूँगा। राइट क्लिक करेंगे और फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करेंगे। यहाँ पर ये फर्स्ट टाइम जो होता है, यहाँ पर ये कॉन्फ़िगर का ऑप्शन पूछता है। मैं इस पे कॉन्फ़िगर पे क्लिक करूँगा और प्रीटियर को सिलेक्ट कर लूँगा। अब नेक्स्ट टाइम जब हम इसे सेव किया करेंगे, ये ऑटोमेटिकली उसको फॉर्मेट कर दिया करेगा हमारे लिए। अगर आप का कोई और फॉर्मेटर सेट हो चुका है और आप उसको चेंज करके प्रीटियर को डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटर सेट करना चाहते हैं तो आप राइट क्लिक करें और फॉर्मेट डॉक्यूमेंट विद पे क्लिक करके कॉन्फ़िगर डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटर, और अब जिस पे आप क्लिक करेंगे वो आपका डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटर सेट हो जाएगा। यहाँ पर मैं इस कमेंटेड कोड को रिमूव कर दूंगा और ये रिडंडेंट स्पेस को यहाँ से रिमूव कर दूंगा। हमारा जो सी एस एस का कोड है वो कुछ इस तरह नजर आता है, जिसमें कि सिलेक्टर होता है, प्रॉपर्टी बॉक्स होता है, ब्लॉक होता है, प्रॉपर्टीज होती है और सिंपल ये पैटर्न हमारा चलता है। अभी तक हमने ये देखा कि ये स्पैन हम सिर्फ और सिर्फ टैग नेम के साथ प्रॉपर्टीज को ऐड कर रहे हैं, लेकिन ये क्योंकि इतना प्रैक्टिकल नहीं है। अगर यहाँ पर एक और स्पैन है और मैं यहाँ पर इसको ऐड कर देता हूँ एंड अदर स्पैन एलिमेंट, यहाँ पे मैं इसे सेव करूँगा और यहाँ पर आके रिफ्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इसने एग्जैक्ट सेम जो सी एस एस थी जो मैंने इस पहले स्पैम एलिमेंट को अटैच की थी वो इसने इस पे भी अप्लाई कर दी है, जो कि एक प्रॉपर थिंग है, क्योंकि मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किसके साथ किया है कि जो भी स्पैन एलिमेंट है तो ये भी एक स्पैन एलिमेंट है और ये भी है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसको कलर रेड हो जाए, इसका कलर ग्रीन हो जाए और इसको सिर्फ बैक जो ये बैकग्राउंड कलर रेड मिला हुआ है वो मिले और विड्थ और हाइट इतनी हो, इसको बाकी कुछ भी ना मिले, ना इसका डिस्प्ले हम अनसेट करें, दूसरा जो सेट किया है इनलाइन ब्लॉक और कुछ भी इस पे ना हो, इसका सिर्फ और सिर्फ फॉन्ट कलर मैं रेड करना चाहता हूँ। तो हमारी ये करंट अप्रोच के साथ ये अचीवेबल नहीं है। आप यहाँ पर बेसिकली अगर नीचे एक और स्पैन अगर कह रहे हैं कि मैं यहाँ पर पहला स्पैन करूँगा और ये सारा कुछ यहाँ से कट करके इसमें कर देता हूँ, क्योंकि ये बाद में आ रहा है सिर्फ इस लॉजिक की बेस पे। मैं इसको अगर कलर ये कर देता हूँ रेड और इसको बाकी सारा कुछ इसका बैकग्राउंड कलर रेड कर देता हूँ और कलर ग्रीन कर देता हूँ। तो बेसिकली सी एस एस इस तरह बिहेव करती है कि अगर सेम सिलेक्टर होगा तो ये बाद में आने वाले सिलेक्टर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देगा। मतलब यहाँ पे भी इस यही नाम है, यहाँ पे भी यही नाम है, तो ये देखेगा कि ओके अगर तो यहाँ पे कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जो यहाँ पर नहीं दी तो वो तो इम्प्लीमेंट हो जाएगी, लेकिन कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जैसे कलर यहाँ पे भी है यहाँ पर भी है। यहाँ पे मैं एक और दे देता हूँ, फॉन्ट स्टाइल दे देता हूँ इटैलिक, और अब फॉन्ट स्टाइल यहाँ पर है यहाँ पे नहीं है, तो फॉन्ट स्टाइल ये वाला लग जाएगा और कलर यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तो कलर ये वाला लग जाएगा। इंपॉर्टेंस इस तरह चलती है। ये बेसिकली थोड़ा सा एडवांस कॉन्सेप्ट है क्योंकि इसमें सी एस एस का जो नेचर है, जो कास्केडिंग की नेचर है, सी एस एस बेसिकली हमारी दो से तीन वीडियोस गुजर चुकी हैं, तो मैं आपको ये बता देता हूँ C S S stands for cascade style sheet. तो इसमें ये होता है कि ये ऊपर से प्रॉपर्टी, अगर हम एक पेरेंट को प्रॉपर्टी लगाते हैं तो उसका चाइल्ड वो प्रॉपर्टी अगर उस पर इम्प्लीमेंट होती हुई, जैसे कि फॉन्ट फैमिली की बात करता हूँ, तो मैं अगर पेरेंट को एक फॉन्ट फैमिली लगा दूंगा और चाइल्ड को नहीं लगाऊंगा तो चाइल्ड अपने पेरेंट से इनहेरिट कर लेगा उस चीज़ को। अभी के लिए आप सिर्फ इसको इतना याद रख लें कि चाइल्ड जो होते हैं वो अपनी पेरेंट की प्रॉपर्टीज को इनहेरिट करते हैं। अगर वो सेम प्रॉपर्टी मैं चाइल्ड में भी लगा के उसको चेंज कर देता हूँ तो वो अपनी प्रॉपर्टी को ज्यादा इंपॉर्टेंस देगा और पेरेंट की प्रॉपर्टी को ओवरराइट कर देगा। नहीं, अगर चाइल्ड को वो प्रॉपर्टी नहीं मिली होगी तो वो इनहेरिट कर लेगा जो पेरेंट में उसकी वैल्यू सेट होगी। और दूसरा, अगर सेम सिलेक्टर को मैं दो दफा लिख दूंगा, ऐसे बेसिकली होना नहीं चाहिए, ये इनवैलिड यूज केस है। सिर्फ समझाने के लिए दिखा रहा हूँ कि गलती से अगर मैंने ऊपर भी एक सेम सिलेक्टर को लगा दिया, नीचे भी सेम सिलेक्टर को लगा दिया, तो जो डिफरेंट प्रॉपर्टीज होंगी कि जो एक सिलेक्टर में है और दूसरे में नहीं है वो तो इम्प्लीमेंट हो जाएंगी, लेकिन जो सेम प्रॉपर्टी होगी वो बाद में आने वाले की इम्प्लीमेंट हो जाएगी। इसके अलावा भी कुछ क्राइटेरिया होता है सिलेक्शन का, जो कि हम प्रॉपरली इन डेप्थ जब हमारी थोड़ी बेसिक्स क्लियर हो जाएंगी, प्रॉपर्टीज को हमने काफ़ी थोड़ी बहुत स्टडी कर ली होगी, तब मैं आपको उस, उस पर प्रॉपरली डिस्कस करूंगा कि कौन कौन सा क्राइटेरिया होता है जिससे कि ये सारी चीज़ें चेंज होती हैं। एंड पे जो फाइनल प्रॉपर्टी, जो कंप्यूटेटेड प्रॉपर्टी लगेगी वो कौन सी होगी, ये इंशाल्लाह हम प्रॉपरली स्टडी करेंगे कि सिर्फ और सिर्फ कोड देखे हम फुली श्योरली ये कह देंगे कि ये प्रॉपर्टी की वैल्यू ये लगेगी, यहाँ पे भी है, हम दस जगह पे भी उसको लगा देंगे तो हमें फुल श्योरिटी होगी कि इसकी यही वैल्यू इसको लगेगी क्योंकि उसका ये रीजन है। इसको हम प्रॉपरली स्टडी करेंगे अभी, क्योंकि वो बेसिक से थोड़ा एडवांस है तो अभी इसके लिए हम उसको टच नहीं करेंगे। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इतना मैंने आपको बता दिया क्योंकि कलर की प्रॉपर्टी यहाँ पे भी लगी है, सेम अगर सिलेक्टर हुआ है और कुछ चेंज नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ उसकी वैल्यू चेंज हुई है, तो बाद में जो आएगी वो वाली प्रॉपर्टी उसको लगेगी। ओके, मैं इसको सेव करता हूँ। तो अगर तो आप ये गैस कर रहे हैं तो कि पहले वाला पहले स्पैन को लग जाएगा और दूसरे वाला दूसरे स्पैन को लग जाएगा, तो आपका गैस गलत है। बेसिकली ये इसमें इसने कह लें कि एक किस्म का यूनियन ले लिया, दोनों की जो डिफरेंट प्रॉपर्टीज थी उनको मर्ज कर दिया और जो सेम प्रॉपर्टी थी उसमें बाद में आने वाली को लगा दिया। इसके लिए हमारे पास एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ सिलेक्टर होना चाहिए जो इसके लिए डिफरेंट हो और इसके लिए डिफरेंट हो। हमने एच टी एम एल के फंडामेंटल जब कर रहे थे तो तब हमने दो एट्रीब्यूट्स इस तरह के स्टडी किए थे। उसके अलावा भी सिलेक्टर्स पे हम और भी काफ़ी बात करेंगे, अभी के लिए सिर्फ इन दो को स्टडी करेंगे, जिनमें सबसे पहले आता है I D. और इसको बहुत ही ज़्यादा आसान अल्फाज में बताऊं तो जैसे आपका C N S I C N I C है, तो सी एन आई सी एक बंदे का एक होता है, वो रिपीट नहीं हो सकता। मतलब मैं I D जो इस एलिमेंट को दूंगा मैं वो इस पूरे H T M L document में रिपीट नहीं कर सकता। और यही बात हमने H T M L fundamental में भी स्टडी की थी। यहाँ पे मैं इसको दे देता हूँ स्पैन वन, और जैसे हमने वहां पे भी स्टडी किया था I D की वैल्यू मैं कुछ भी दे सकता हूँ, सिर्फ और सिर्फ उसका कोई मतलब बन रहा होना चाहिए। मैंने स्पैन वन इसकी I D का वैल्यू दे दी और सेम मैंने इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दिया और इसको मैंने टू कह दिया। हम इसकी वैल्यू को सेम नहीं रख सकते, इनवैलिड एच टी एम L हो जाएगी। ओके, इसकी वैल्यू चेंज होनी चाहिए। I D की वैल्यू एक H T M L document में सेम नहीं हो सकती। मैंने ये किया और अभी के लिए रिफ्रेश करूंगा, कोई चेंज नहीं हुआ, क्योंकि जो स्टाइल अप्लाई हो रहे हैं वो एलिमेंट के थ्रू हो रहे हैं, टैग नेम के थ्रू हो रहे हैं, वो I D की बेस पे नहीं हो रहे। जो IDSelector है, मैं इन दोनों को अब यहां से कमेंट कर दूंगा। IDSelector C S S में हैश के साथ स्टार्ट होता है और बाद में जो हमने I D का नाम दिया हो, यहाँ पर मैंने ये I D का नाम दिया था, इसको मैं जो भी प्रॉपर्टी सी एस एस की असाइन करूंगा वो सिर्फ और सिर्फ उस एलिमेंट को असाइन होगी जिसको ये I D होगी। इसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो एलिमेंट क्या है। इसको यहाँ पर पहले तो स्पेसिफिक था ना कि वो एक स्पैम टैग होना चाहिए, अब इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने इसको स्पैन वन कह दिया, लेकिन मैं यहाँ पर इसको चेंज करके पी कह देता हूँ। इसको लिटरली कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये I D किसको मिली हुई है। इसने सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि अच्छा ये I D इस चीज को मिली हुई है, ये जो स्टाइल है उसको अप्लाई कर देना है। आप सोच रहे होंगे ये बाकी स्टाइल कहाँ से आ रहा है, वो हमारी यहाँ से आ रहा है, ये जो हमने ऊपर लगाया। इसको भी मैं कमेंट कर दूंगा। हम मूविंग फॉरवर्ड कोई भी काम जो स्पेसिफिक स्टाइलिंग होंगे, जो रीसेट सी एस एस में रीसेट करने के लिए कोई स्टाइल यूज किए जाते हैं, ये कॉन्सेप्ट भी हम इन फ्यूचर पढ़ेंगे, वो हम टैग पे ही करते हैं। लेकिन बाकी जितने स्टाइलिंग होते हैं वो हम टैग पे नहीं करते, क्योंकि वो जैसे आपने अभी देख लिया कि मैंने लगाना सिर्फ फॉन्ट का कलर था, लेकिन उसका बैकग्राउंड कलर भी लग गया क्योंकि ऊपर लगाया हुआ था। तो ये काम हम नहीं करते। जो स्पेसिफिक स्टाइलिंग होती है वो हम I D और क्लास के थ्रू करते हैं, और ये भी मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा कि कौन सा हम ज्यादा यूज करते हैं, किसको हम अवॉइड करते हैं या स्पेसिफिक यूज केसेस में ही सिर्फ यूज करते हैं।
अभी के लिए हमने दो चीजों को देखा, हमने टैग नेम को यूज नहीं करना ज्यादा, स्पेसिफिक यूज केसेस होंगे वो सी एस एस रीसेट के लिए, ओके, तब हम सिर्फ यूज करेंगे मोस्टली टैग नेम को, अदरवाइज टैग नेम को यूज करते हुए हम सी एस एस की प्रॉपर्टी अप्लाई नहीं करेंगे, वो हर एक उस टैग टाइप को अप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट अभी के लिए हमने स्टडी किया है कि ये जो, इसको कमेंट कर देता हूँ ताकि वो नीचे एरर, कि जो I D होती है, यहाँ पर I D जो इम्प्लीमेंट की है ये इसका नाम एक प्रॉपर होना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एक एट्रीब्यूट है। इस एट्रीब्यूट को सिलेक्ट करने का तरीकाकार ये है कि हैश लगाते हैं, ये सी एस एस का कीवर्ड है। हैश लगाने के बाद जो भी नाम लिखेंगे सी एस एस इस एच टी एम एल के डॉक्यूमेंट में जिसके साथ वो अटैच है, इस I D का एलिमेंट ढूंढेगा कि उस एलिमेंट को देखेगा जिसमें I D का एट्रीब्यूट लगा हुआ है और उसकी वैल्यू एग्जैक्ट ये सेम है। अभी मैं सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो स्टाइलिंग खत्म होगी, क्योंकि मैंने ये पी को भी खत्म कर दिया और ये I D अभी किसी को नहीं है। यहाँ पे मैं इसको I D को यहाँ पे लगा देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो वो अप्लाई हो गया। ओके, और इसको मैं ज़रा सही कर देता हूँ, पी वन कह देता हूँ। और पी वन एक प्रॉपर नाम नहीं है क्योंकि यहाँ पे अब हमारे पास कोई एलिमेंट, कोई ये हेडर सेक्शन में नहीं है, अबाउट सेक्शन में नहीं है, तो इस वजह से मेरे पास कोई प्रॉपर नाम नहीं है। जब हमारे पास proper H T M L होगी तो प्रॉपर नाम भी होंगे I D और क्लासेस के। यहाँ पे अभी मैं पी वन कह देता हूँ, एटलीस्ट पहले वाले से बेहतर है। रिफ्रेश करते हैं, एंड रिजल्ट सेम है। सेम काम अब यहाँ पर मैंने कहा था कि इसकी बैकग्राउंड कलर रेड होनी चाहिए, कलर ग्रीन होना चाहिए और विड्थ और हाइट वही होनी चाहिए। और होपफुली आपने गेस कर लिया होगा, ये आपका शॉर्ट चैलेंज है, इसको कंप्लीट करें। इसका बैकग्राउंड कलर आपने रेड करना है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये वाली प्रॉपर्टीज उसको सेम अप्लाई करनी है एज it is. Video को पॉज करें और इसे कंप्लीट करें। होपफुली आपने इसे ट्राई किया होगा। अब हम इसे मिलकर कंप्लीट करेंगे। मैं क्योंकि ये सेम प्रॉपर्टीज अप्लाई होनी है, मैं इसे कॉपी करूंगा और यहाँ पर ब्लॉक स्टार्ट करके पेस्ट कर दूंगा। अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मुझे सिलेक्टर ऐड करना है। सिलेक्टर क्या है? ये I D selector है। यहाँ पर मैं इसे हैश और I D का नाम यहाँ पर आके मैंने रिफ्रेश किया है तो आप देख सकते हैं कि ये जो है स्टाइल यहाँ पर इम्प्लीमेंट हो चुका है। ओके, नेक्स्ट अब हम सी एस एस में क्लासेस को स्टडी करेंगे कि हम क्लास के साथ किसी एलिमेंट को कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमने H T M L fundamental में स्टडी किया था कि क्लास भी एक एट्रीब्यूट का नाम है और इसमें भी हम जो बेसिकली क्लास का नाम ऐड करना चाहें वो कर सकते हैं। यहाँ पे मैं कह सकता हूँ टेक्स्ट वन या फिर रैंडम टेक्स्ट, कुछ भी मैं नाम दे सकता हूँ। और क्लास का नाम देने का जो पैटर्न होता है वो होता है सेक्शन, और बेसिकली ये एक प्रॉपर स्टैंडर्ड है। आ, इसका जो स्टैंडर्ड का नाम है वो है block underscore underscore element hyphen hyphen modifier, block element and modifier.
ये बेसिकली अभी के लिए थोड़ा एडवांस है, ये जब हम एच टी एम एल और C S S C S S के बेसिक सारे क्लियर कर लेंगे और एच टी एम एल में प्रॉपर एच टी एम एल के साथ उसको क्लासेस देने लगेंगे, तब हम इसको प्रॉपरली इंप्लीमेंट करेंगे। अभी के लिए मैं इसको रहने देता हूँ और सिर्फ और सिर्फ स्पैन, क्योंकि सिर्फ एक ही स्पैन है तो इसको स्पैन वन कह देता हूँ, इसको भी स्पैन वन कहता हूँ। रिफ्रेश करूंगा, वो स्टाइलिंग रिमूव हो जाएंगे क्योंकि ये जो कनेक्शन है ये ब्रेक हो गया। यहाँ पे वन करूंगा, वो स्टाइलिंग वापस आ जाएंगे। और अब मैं चाहता हूं कि इसको आईडी की बजाय इस स्पैन वन क्लास के थ्रू ये स्टाइलिंग हो। तो जो स्पैन वन क्लास क्लास को सिलेक्ट करने का सी एस एस में तरीका ये है कि डॉट, ये कीवर्ड है, डॉट लगाने के बाद जो भी आप लिखेंगे सी एस एस उसको एक क्लास नेम समझेगा। मीन के ये डॉट स्पेसिफाई करता है सी एस एस को कि मैं इसके बाद क्लास का नाम लिखने लगा हूं और जो भी मैं यहाँ पे नाम लिखूंगा जैसे स्पैन वन, तो C S S H T M L document सारे को स्टडी करेगा और देखेगा कि कौन सा ऐसा एलिमेंट है जिसके क्लास के एट्रीब्यूट में ये जो मुझे क्लास का नाम दिया गया है वो लिखा हुआ है। यहाँ पर ये इस एलिमेंट को सिलेक्ट कर लेगा। यहाँ पे मैं इसको रहने दूंगा और ब्लॉक एलिमेंट को स्टार्ट करूंगा और मैं कलर को चेंज करके व्हाइट कर दूंगा क्योंकि यहाँ पर इसकी विजिबिलिटी बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे मैंने कलर कहा, सॉरी कलर वाइट, रिफ्रेश, और यहाँ पर अब ये कलर इंप्लीमेंट नहीं हुआ। यहाँ पे बेसिकली ये थोड़ा सा एक एडवांस कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको बाद में भी रिपीट करूंगा और इन डेप्थ रिपीट करूंगा कि कौन सी सी एस एस अप्लाई होती है, उसकी वजह क्या है। ये हम प्रॉपरली इन डिटेल स्टडी करेंगे। अभी के लिए सिर्फ मैं आपको ये बता देता हूं कि जो आईडी बेस्ड सिलेक्टर होता है, आईडी बेस्ड सिलेक्टर, उसकी जो प्योरिटी होती है वो ग्रेटर देन होती है क्लास बेस्ड सिलेक्टर से। ओके, मीन के मैंने एक एलिमेंट है, सेम एलिमेंट है, उसको आईडी के साथ भी सिलेक्ट किया और क्लास के साथ, क्योंकि लास्ट जो मैंने आपको बात बताई थी वो ये थी कि अगर मैं टैग नेम के, लेकिन यहाँ पे सिलेक्टर सेम था, टैग यहाँ पे भी टैग नेम था और यहाँ पे भी टैग नेम था, तो मैंने आपको बताया था कि अगर सिलेक्टर बिल्कुल सेम हो और एक प्रॉपर्टी पहले सिलेक्टर में भी आ रही है और दूसरे सिलेक्टर में भी आ रही है, तो उस प्रॉपर्टी की जो वैल्यू दूसरे सिलेक्टर में आ रही होगी वो वैल्यू असाइन होगी। इसके और थोड़े से यूज केसेस हैं, लेकिन जो हमने अभी तक करंटली स्टडी किया उसमें सिर्फ यही आता है। मैं रिपीट कर देता हूं एक दफा, सिलेक्टर हंड्रेड परसेंट सेम होना चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए। ओके, और एक प्रॉपर्टी पहले सिलेक्टर में भी उसके प्रॉपर्टी ब्लॉक में भी आई, दूसरे में भी आई, और प्रॉपर्टी के साथ अभी और कोई चीज नहीं लग रही, सिर्फ प्रॉपर्टी का नाम आ रहा है और उसकी वैल्यू आ रही है, तो जो उसकी वैल्यू हम दूसरे ब्लॉक में रखेंगे वो वाली इंप्लीमेंट होगी।
आईडी और क्लास की बेस में ये डिफरेंट है। अगर तो यहाँ पे दूसरा सिलेक्टर भी आईडी वाला होता, जो कि नहीं हो सकता, एक एलिमेंट को दो आईडी के एट्रीब्यूट नहीं लग सकते, ओके, एक ही लगना है, तो वो चीज इंप्लीमेंट नहीं हो सकती। क्लास हो सकती है कि दो क्लासेस लग सकती है। मैं यहाँ पर क्लास जैसे मैंने दो दी है, टेक्स्ट यहाँ पर दे दिया है, ओके, तो वो लग सकता है, वो मैं आपको केस अभी करके दिखा दूंगा। लेकिन जो अभी करंट केस है वो ये है कि यहाँ पे पहले मैंने सेम एलिमेंट को, इस स्पैन को मैंने आईडी के साथ भी सिलेक्ट किया है और क्लास के साथ भी सिलेक्ट किया है। तो जो प्रॉपर्टी मैं आईडी के सिलेक्टर में, चाहे वो पहले आ रहा है या बाद में आ रहा है, उसमें जो ऐड करूंगा उसकी इंपॉर्टेंस ज्यादा है, मीन के वो लग जाएगी। बाद में क्लास वाले में अगर मैं उसको ओवरराइट करने की कोशिश करूंगा तो वो ओवरराइट नहीं कर सकता। यहाँ पर जैसे कि मैं इंस्पेक्ट करके राइट क्लिक करके, अब हमारा सी एस एस और जावास्क्रिप्ट में ये इंस्पेक्ट का टैब बहुत ज़्यादा हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको कम करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आईडी में जो कलर की प्रॉपर्टी है वो प्रॉपरली एक्टिव है। नीचे सेम क्लास का सिलेक्टर, ये देखें जो हमारी यहाँ पे प्रॉपर्टी है वो भी, क्योंकि इस एलिमेंट को मैं एलिमेंट यहाँ से चेंज करता हूँ तो वो वो वाली प्रॉपर्टी यहाँ के स्टाइल टैब में मुझे दिखाता है जो इस एलिमेंट को लग रही है। मैं यहाँ पे स्पैन पे आता हूँ तो वो प्रॉपर्टीज मुझे दिखा रहा है जो इस स्पैन एलिमेंट को लग रही है। और कंप्यूटेड में जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं कि फाइनल कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है, ये फाइनल प्रॉपर्टी बताता है। यहाँ पर ये बता रहा है कि ये एक आईडी सेलेक्टर से इसको प्रॉपर्टी ये लग रही है और ClassSelector से ये लग रही है। और यहाँ पर जो ऊपर स्ट्राइक हो गया, इस पे जो लाइन लग गई है, उसका मतलब है कि ये प्रॉपर्टी किसी और प्रॉपर्टी की वजह से ओवरराइड हो गई है। ये प्रॉपर्टी ठीक थी, प्रॉपर्टी का नाम भी ठीक है, वैल्यू भी ठीक है, लेकिन सिमिलर प्रॉपर्टी ज्यादा इंपॉर्टेंस के साथ लगी हुई है कहीं और, इस वजह से ये ओवरराइड हो गई है। तो ये इसका मकसद है। यहाँ पर मैं वापस आके बेसिकली इसमें से कलर यहाँ से डिसेबल कर दूंगा ताकि व्हाइट कलर यहाँ पे लग सके। और अभी आप देख सकते हैं ये अब यहाँ पर जो स्ट्राइक का मतलब ये नहीं है कि ये प्रॉपर्टी किसी और की वजह से ओवरराइड हो गई है, इसका मतलब ये है कि ये डिसेबल्ड प्रॉपर्टी, ये कमेंटेड प्रॉपर्टी है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं ये कमेंटेड है, यहाँ से मैं रिमूव कर दूंगा तो फिर यहाँ से रिमूव हो जाएगी, लेकिन अगर कमेंटेड है तो फिर वो मुझे यहाँ पर अनचेक्ड और इस तरह ऊपर स्ट्राइक आ रही होगी। मैं उसको चेक करूंगा तो वो बेसिकली देखेगा कि क्या ये प्रॉपर्टी मैं लगा सकता हूँ, इसकी इंपॉर्टेंस इतनी है। अगर इंपॉर्टेंस उतनी होगी तो वो उसको लगा देगा और स्ट्राइक खत्म हो जाएगी, और किसी दूसरी प्रॉपर्टी जो पहले लग रही थी उस पर वो स्ट्राइक आ जाएगी। अभी के लिए मैं इसको कमेंट कर देता हूँ, यहाँ सॉरी कमेंट कर देता हूँ, यहाँ पर इसको अनकमेंट किया, कमेंट किया, रिफ्रेश किया और ये यहाँ पर सेट हो गया। इसी के साथ हमने अपना क्लास बेस्ड सिलेक्टर भी यूज कर लिया। अब जो मेन बात है कि कौन सा सिलेक्टर हमने यूज करना है, क्लास बेस या आईडी बेस।
बेसिकली हम throughout the course prefer करेंगे कि हम क्लास बेस्ड सिलेक्टर पे जाएं। उसकी सबसे बड़ी वजह क्योंकि हम आईडी को रिपीट नहीं कर सकते। फर्ज करें कि हमारे पास ये सेम एलिमेंट हमारे पास ये है और हमने जो सारे स्टाइलिंग थे वो आईडी बेस्ड लगाए हुए थे। यहाँ पर मेरे पास एक कोई और एलिमेंट आ गया, कोई भी एलिमेंट आ गया और मुझे वो एग्जैक्ट सेम स्टाइलिंग इस पे भी चाहिए। मैं क्लासेस को अभी ख़त्म कर देता हूँ और सिर्फ आईडी की बात करता हूँ। यहाँ पर इसको भी ख़त्म कर देता हूँ और कलर यहाँ पर ये दिया हुआ है, इसको अनकमेंट करके वाइट कर देता हूँ। ओके, यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ और इसको बेसिकली मैं एच फाइव कर देता हूँ, इसको वो कर देता हूँ रिफ्रेश, ये अनकमेंट करता हूँ, सेव करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पर ये काम हो गया, लेकिन ये invalid H T M L है। ये जो स्पैन है आईडी रिपीट नहीं हो सकती, ये invalid H T M L है। जब कोई भी आपके एच टी एम एल को वैलिडेट करेगा तो ये एक एरर आ जाएगा और ये H T M L developers के लिए काफ़ी बुरी चीज़ मानी जाती है कि आप आईडी को रिपीट करते हैं। ये बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है कि आईडी रिपीट नहीं हो सकती। इसलिए अब मुझे same style, exact same style चाहिए और मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो मुझे इसकी आईडी चेंज करनी पड़ेगी। जैसे ही आईडी चेंज करूंगा स्टाइल सारे गायब हो जाएंगे। उसके बाद अब मुझे ये पूरे एग्जैक्ट स्टाइल स्टाइल कॉपी करने पड़ेंगे, यहाँ पर पेस्ट करने पड़ेंगे, टू करने पड़ेंगे। Okay, refresh. आप में से जिसको थोड़ी बहुत सी एस एस आती होगी वो ये कह रहा होगा कि एक आसान तरीका था, वो ये है कि हम यहाँ पर कोमा लगाकर दूसरी आईडी का नाम भी लिख सकते हैं कि बेसिकली सिलेक्टर, मैंने एक सिलेक्टर लगाया, ओके, और मैं कोमा लगा के एक और सिलेक्टर लगा सकता हूँ कि यहाँ पे मैं जो स्टाइल्स लिख रहा हूँ वो इन दोनों सिलेक्टर्स को अप्लाई हो जाए। ओके, ये काम आपकी ये यहाँ तक बात ठीक है, ये कि ऐसे मुझे रिपीट नहीं करना पड़ा, लेकिन ये मेंटेनेबल नहीं है। मेंटेनेबल किस वजह से नहीं है, क्योंकि अगर मुझे एक, एक और एलिमेंट है उसको भी सेम स्टाइल चाहिए, मीन के मुझे एक और आईडी ऐड करनी पड़ेगी, उसको यहाँ पे जाके ऐड करना पड़ेगा, रिडंडेंट काम है। इसलिए हम क्लास बेस रहते हैं, क्योंकि क्लास हम यहाँ पे अगर मैंने यही क्लास ऐड की होती है स्पैन वन या टेक्स्ट वन कह देते हैं, क्योंकि स्पैन वन अब स्पैन एलिमेंट को और एच हेडिंग एलिमेंट को भी ऐड कर रहा हूँ, तो टेक्स्ट वन कह देते हैं। अब इसको अगर मैंने ये किया होता यहाँ पर क्लास ये और लास्टली क्लास ये, यहाँ पर मैंने इस तरह किया होता, अभी मैं रिफ्रेश करूंगा स्टाइल गायब हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर जाके अब मुझे सिर्फ और सिर्फ इतना कहना पड़ेगा कि जो टेक्स्ट वन की क्लास जिसको भी लगी हो उसको ये स्टाइल अप्लाई कर दो और वो स्टाइल अप्लाई हो गई। और इसका फायदा क्या है, एक तो मैं जितने मर्जी एलिमेंट इस डॉक्यूमेंट में ऐड कर दूं, मुझ पे ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि मैंने बेसिकली इसको कोई नई क्लास ऐड करनी है, क्योंकि क्लासेस हम जितनी दफ़ा चाहें रिपीट कर सकते हैं। हमारा code future point of view से भी सिक्योर है।
और हाईली मेंटेनेबल है, क्योंकि हम क्लासेस के थ्रू जहाँ पे हम चाहें तो इसको एक और क्लास भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसको कह सकता हूँ डिस्प्ले ब्लॉक, मैंने बीच वाले को कह दिया डी ब्लॉक। इतनी आसानी से मैंने यहाँ पर, अगर मैंने आईडी के थ्रू किया होता तो मैं एक और आईडी नहीं था ऐड कर सकता, यहाँ क्लास मैंने एक और ऐड कर दी है, जितनी मर्जी क्लासेस हम ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं कह दूंगा कि जिसको डी ब्लॉक ऐड है, ये जेनेरिक सी एस एस हमारी होगी, उसको डिस्प्ले ब्लॉक कर दो। बाकी सारे स्टाइल्स उसको लगे हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ जो ये एलिमेंट है उसको उस तरह यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पहले इनको क्योंकि इनलाइन ब्लॉक है वो आपस में आ रहे हैं, ये ब्लॉक है वो अपनी जगह पे आ गया और बाकी सारे एग्जैक्टली सेम आ रहे हैं। तो हम moving forward throughout the course classes को प्रेफर करेंगे। ओके, क्लासेस फ्यूचर आपका कोड जो होगा वो मेंटेनेबल होगा और प्रॉपरली स्ट्रक्चर होगा। दो चीजें हमने अभी तक फाइनलाइज कर ली जो हम फॉलो करेंगे, एक्सटर्नल सी एस एस और क्लासेस। ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो में आपने देखा कि हम अपने CustomSelectors कैसे बना सकते हैं, जिसमें कि हमने आईडी और ClassSelectors को यूज किया। नेक्स्ट वीडियो में अभी हम सिलेक्टर्स से ही कंटिन्यू करेंगे और मैं आपको कुछ और टाइप ऑफ सिलेक्टर्स को एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें कि हम नेक्स्ट वीडियो में मेनली एट्रीब्यूट सिलेक्टर्स को स्टडी करेंगे। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, मैं उसका जवाब दूंगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Don't forget to like this video and also subscribe to my channel.